Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे इलेवेंथ का रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। फ्रेंड देख सकते हैं अब तक की सबसे बड़ी जानकारी यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से निकल कर आई है। देख सकते हैं जैसा कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो नाइन्थ का रजिस्ट्रेशन पिछले सप्ताह शुरू किया था, उसी तरह से देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह इस सप्ताह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं सत्र बाईस चौबीस के लिए यहाँ पे इलेवेंथ का रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया है। तो चलिए फ्रेंड, पूरी विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे और ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं कि इंटरमीडिएट इलेवेंथ जो इलेवेंथ में नामांकन के लिए जो सत्र बाईस चौबीस में जो नामांकन लिए थे उनके लिए यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो रजिस्ट्रेशन है वह शुरू कर दिया गया है। फ्रेंड ये देख सकते हैं कब से कब तक चलने वाला है। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, ये पेपर के कटिंग के माध्यम से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक इसका लास्ट डेट है। देख सकते हैं यहाँ पे नौ ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर यहाँ पे तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट रखा गया है। देख सकते हैं तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट रखा गया है। तो चलिए कितना पैसा लगने वाला है फ्रेंड, यहाँ पे पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक बने रहे फ्रेंड। देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं उसके लिए यहाँ पे एक डेट को यहाँ पे जारी किए हैं फ्रेंड, और देख सकते हैं यहाँ पे शुल्क भी जारी किया गया है जो देख सकते हैं फ्रेंड। उनके लिए यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं कि मान्य बोर्ड से अगर उत्तीर्ण है तो उनके लिए यहाँ पे देख सकते हैं छः सौ पचासी रुपया यहाँ पे लगेगा। और जो देख सकते हैं फ्रेंड, जो स्वतंत्र कोटि के जो छात्र हैं, स्वतंत्र कोटि के जो छात्र हैं जनरल में आते हैं उनके लिए आठ सौ देख सकते हैं पचासी रुपया यहाँ पे लगने वाला है। तो चलिए अब तक इस सबसे बड़ी जानकारी निकल कर आई है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जो देख सकते हैं पेपर के कटिंग के माध्यम से यह जानकारी दी है कि इलेवेंथ में जो देख सकते हैं सत्र बाईस चौबीस के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति अभी अभी ट्वीट कर कर भी यहाँ पे जानकारी दी है। तो चलिए उस ट्वीट को यहाँ पे दिखा देते हैं फ्रेंड, ताकि आपको पूरा पूरी विश्वास हो जाए, ताकि देख सकते हैं ये पेपर के कटिंग के माध्यम से बता रहे हैं। तो चलिए ट्विटर अकाउंट पर लेकर चलते हैं। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक बने रहे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का ये ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है और देख सकते हैं friend Bihar school examination board देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यह साफ साफ ट्वीट कर कर बताया है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले यहाँ पे छात्र छात्राओं के लिए यहाँ पे देख सकते हैं राज्य शिक्षण संस्थानों की तरफ से यहाँ पे ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थियों का registration बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा यह घोषणा कर दी गई है। देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा यह घोषणा कर दी है। हालांकि देख सकते हैं कि ओ एफ एस एस के तहत जो स्टूडेंट एडमिशन लिए हैं उनके लिए भी यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं सत्र बाईस चौबीस के लिए यहाँ पे registration की प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है। जैसा कि देख सकते हैं कि यह समिति के वेबसाइट पर यह registration तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक चलने वाला है। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यह साफ साफ ट्वीट कर कर बताया है कि देख सकते हैं फ्रेंड कि registration की जो लास्ट डेट है तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक चलने वाला है। तो जो भी देख सकते हैं फ्रेंड इलेवेंथ में एडमिशन लिए हैं उनके लिए यहाँ पे registration की प्रक्रिया शुरू कर दिया गया है। तो चलिए अब तक सबसे बड़ी जानकारी निकल कर आई है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले छात्र छात्राओं के लिए यहाँ पे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति registration का डेट यहाँ पे जारी कर दिया है। तो चलिए इस दिन से इस दिन तक यहाँ पे registration होने वाला है। हालांकि देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि कितना पैसा लगने वाला है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि यहाँ पे देख सकते हैं अगर स्वतंत्र कोटि से आते हैं तो आपको छः सौ पचासी रुपया यहाँ पे सॉरी फ्रेंड आठ सौ पचासी रुपया लगने वाला है। एस सी एस टी में आते हैं तो चार सौ देख सकते हैं फ्रेंड चार सौ बीस रुपया यहाँ पे लगने वाला है। और अगर बी सी वन में आते हैं तो आपको छः सौ पच्चीस रुपया लगने वाला है। इस तरह से यहाँ पे फीस लिया जा रहा है। तो चलिए अब तक की सबसे बड़ी जानकारी निकल कर आई है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो देख सकते हैं इलेवेंथ में जो सत्र बाईस चौबीस के लिए यहाँ पे registration की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड आप लोग फटाफट अपने स्कूल कॉलेज जाइए और वहां से जानकारी प्राप्त कर कर registration करवा सकते हैं, क्योंकि देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से ऑफिशियल ट्वीट कर कर देख सकते हैं दो घंटा पहले बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ऑफिशियल ट्वीट में बताया है कि देख सकते हैं नौ तारीख से लेकर ग्यारह तारीख तक देख सकते हैं नौ तारीख से लेकर यहाँ पे तीस तारीख तक registration की प्रक्रिया चलने वाली है। तो चलिए अब तक की सबसे बड़ी जानकारी निकल कर आई है। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे। तो चलिए इसी तरह के वीडियो मिलता रहेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही फ्रेंड, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।